Hey guys, welcome back. तो crypto currency regulation और टैक्स को लेके एक और update वीडियो हम आपके लिए लेके आए हैं, जहां पर हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने आज india ग्लोबल फोरम का एक इवेंट था जहां पर crypto currency के रिगार्डिंग उनसे क्वेश्चंस पूछे गए और उसके उन्होंने यहां पर जवाब दिए। तो देखते हैं यहां पर क्या क्वेश्चंस पूछे गए और उसके जवाब जो है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पर क्या दिए।
A very welcome move of the taxation in the budget, I must say. Uh, and my question goes obviously to the crypto industry in itself, which is the sec- sector has seen tremendous growth in the last one and a half to two years, not just in India, but globally as well. Now, many leading nations are taking the step forward in regulating this sector. What are uh, your views, ma'am, in regulating the sector in India, and how do you see this progressing, uh, the crypto sector, the VDA sector in India going forward?
तो सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये कॉइन स्विच के जो फाउंडर है वो यहाँ पर हैं, जिन्होंने बोला कि very welcome move regarding the taxation जो बजट के अंदर आया crypto टैक्स को लेकर। और साथ में उन्होंने बोला कि crypto REGULATION को देख के आप किस तरह से चीज़ों को देखते हैं, क्योंकि all over the world adoption और चीज़ें जो हैं यहाँ पर बढ़ रही हैं। तो देखते हैं हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने क्या रिप्लाई किया।
You know, the antennas go up when I talk of crypto. <laughs> Uh, well, the consultations are on. You're welcome to participate in it. Anybody else here who's interested in this domain, you're welcome to participate. After the consultation process gets duly completed, uh, the ministry would sit and probably mull over it, which is required because we need the executive to be sure that we are not, uh, you know, crossing any, uh, legal requirements. Post which we'll come out with saying, what's our position on it? I know you've sort of led me to say, are we regulating it or are we banning it? I'm not getting into it now. But after that, after the consultation, yes, we'll be talking about it. And I'm glad you welcomed the taxation. <laughs>
तो ये पहला पार्ट हो गया जहाँ पर उन्होंने ये चीज़ बोला कि करंटली कंसल्टेशन जो है वो चल रहा है, इंडस्ट्री के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे हम बात कर रहे हैं, सबको हम वेलकम कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें होने के बाद हम डिसाइड करेंगे हमको क्या डिसीजन लेना है, crypto को रेगुलेट करना है, नहीं करना है, बैन करना है, जो भी है। तो अभी करंटली जो कंसल्टेशन का फेज़ है वो यहाँ पर चल रहा है। और साथ में उन्होंने यहाँ पर इस चीज़ का भी रिप्लाई किया कि I am happy कि आप यहाँ पर जो नए crypto टैक्स हैं उनको यहाँ पर आप वेलकम करते हो। अब नेक्स्ट पार्ट के ऊपर जाते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्या पूछा जो काफ़ी इंटरेस्टिंग था।
Do you see a, do you see a future for crypto within India?
You know, many Indians have seen a lot of future in it, and therefore, <laughs> and therefore I see a possibility for revenue in it.
Yeah.
<laughs>
तो सेकंड जो क्वेश्चन था वो ये था कि क्या आपको crypto के अंदर फ्यूचर यहाँ पर दिखता है कि नहीं दिखता है। तो उन्होंने बड़े, अ, अच्छे से यहाँ पर जवाब दिया कि इंडियंस को बहुत फ्यूचर दिखता है crypto के अंदर, तो इसलिए मेरे को रेवेन्यू में उसके अंदर फ्यूचर दिखता है कि रेवेन्यू बना सकते हैं। तो ये उन्होंने बेसिकली यहाँ पर एक तरह से जवाब दिया।
तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे, ये हमारी फाइनेंस मिनिस्टर जो है उन्होंने यहाँ पर ये स्टेटमेंट दिए, लेकिन सबसे कंसर्निंग फैक्ट अभी ये crypto REGULATION तो हमको पता है सूनर और लेटर कभी ना कभी आएगा, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो भी बना हुआ है वो ये है कि नए यहाँ पर जो crypto टैक्स पॉलिसी आई हैं, जो हम कितने बार चैनल के ऊपर डिस्कस कर चुके हैं कि अगर एग्जिस्टिंग फॉर्मेट के अंदर ही अगर वो आ जाते हैं, TDS, no deductions and loss carry forward नहीं होगा, ये सारी जो चीज़ें अगर इंप्लीमेंट होती हैं तो पूरी crypto इंडस्ट्री को काफ़ी नेगेटिवली इंपैक्ट करेगी and it is not going to be good. जिसके लिए हम इतने टाइम से हमने अपने पिटीशन भी फाइल किया है, रोज़ हम ट्वीट करते हैं एंड वी ट्राई कि किसी तरह से गवर्नमेंट हमारी बात को सुने और इस crypto currency लॉ को लेके चेंज करे। crypto currency में टैक्स लगाना कोई बुरी बात नहीं है, टैक्स इन दी एंड हमारी, हमारे देश को ही आगे बढ़ाने में काम आता है, हमको ही वो फैसिलिटीज़ यहाँ पर मिलती हैं, लेकिन किसी भी इंडस्ट्री के लिए इंपॉर्टेंट होता है कि वो कम से कम रीजनेबल टैक्स हो। एंड अगर देखा जाए जिस तरह से ये लॉज यहाँ पर आए हैं नए crypto टैक्स पॉलिसीज़ के, वो बहुत ज़्यादा अनरीजनेबल है, मतलब इतने unreasonable tax laws I don't think किसी इंडस्ट्री के अंदर यहाँ पर आए हैं, तो वो एक कंसर्निंग चीज़ बन जाती है। एंड इसी चीज़ को लेके हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अब सिर्फ 25 डेज़ बाकी हैं, उसके बाद ये एप्लीकेबल हो जाएंगे और इतने कंफ्यूजिंग है तो मोस्टली इस इंडस्ट्री को ड्राई कर देंगे अगर एग्जिस्टिंग फॉर्मेट में ही आ गए, अगर ये चेंज नहीं होते हैं तो। लेट्स सी अगर उसके अंदर कुछ डिफरेंस आता है कि नहीं आता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर एक ये थी जो मेरे को थोड़ी सी कंसर्निंग लगी और मेरे को थोड़ी जो सही नहीं लगी, वो ये थी कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे, जैसा मैंने बताया आपको कि ये कॉइन स्विच के फाउंडर हैं, ये जो एडवर्टाइजमेंट भी आपने देखा काफ़ी एडवर्टाइजमेंट वगैरह सबसे पहले इन्होंने ही स्टार्ट किया था सारी चीज़ों को करना। तो ये जब यहाँ पर खुद ये बोल रहे हैं कि वी वेलकम द टैक्स जिस तरह से ये आ रहा है, वो थोड़ा सा एक सही मैसेज यहाँ पर नहीं देता है। मतलब as a industry we all know कितना ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इस टैक्स को चेंज करना, REGULATION वगैरह तो अलग बात हो गई, वो तो हमको पता ही है कभी ना कभी हो जाएगा, लेकिन ये टैक्स जिस फॉर्मेट में आ रहा है वो बैन से कोई कम नहीं है। अगर वो इम्प्लीमेंट हो गया तो यहाँ पर बिजनेसेस को इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, थोड़ा टीडीएस का इशू है वो हो सकता है सॉल्व हो जाएगा, इनका काम उसमें हो जाएगा, लेकिन मोस्टली जो ट्रेडर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा। तो ये चीज़ मेरे को थोड़ी सही नहीं लगी, अ, जो उन्होंने यहाँ पर चीज़ बोली है। यही थे जिनके आर्टिकल को काफ़ी बार गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने भी कोट किया है, बात भी करी है कि वो कितना इस चीज़ से अपसेट थे जिस तरह के एडवर्टाइजमेंट हो रहे हैं, जिसमें इनका एक जो एडवर्टाइजमेंट था वो ये था कि इस बार, इस बार पेज पे लिख दिया, अगली बार पत्थर पे लिख देंगे। प्लस कॉइन स्विच कुबेर को लेके, ऑल्दो मैं किसी एक्सचेंज के बारे में बुराई नहीं करने आता, लेकिन एक ऐसा एक्सचेंज भी है जो crypto के जो एथिक्स है ना उसके अगेंस्ट में, बिकॉज ये लोगों को अपने crypto विड्रॉ नहीं करने देते और उसका रीज़न ये देते हैं क्योंकि हम गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ से बात कर रहे हैं, इस कारण हम नहीं कर रहे हैं। मैंने बाकी एक्सचेंजेस के फाउंडर से बात करी, उनमें से कोई भी फाउंडर जो है ये चीज़ को सपोर्ट नहीं करता, वो बोलते हैं कि हम तो अपने यूजर्स को अलाउ करते हैं, लेकिन ये एक लौता एक्सचेंज है जो आया भी रिसेंटली था, लेकिन ये इस तरह की चीज़ करते हैं जो crypto के एकदम अगे-, अगेंस्ट में है कि आप लोगों को crypto खरीदने की तो पॉसिबिलिटी दे रहे हो लेकिन आप उनको विड्रॉ करने की फैसिलिटी नहीं दे रहे हो, और इसके कारण I R, I N R pair के अंदर यहाँ पर मैनिपुलेशन होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
बट एनीवेज ये थोड़ा सा मेरे को वो लगा, आ, ये update था। एंड एक ऐसा टाइम जहाँ पर सारे के सारे अगर आप देखोगे एक्सचेंजेस के जो सीईओ हैं मोस्टली कहीं ना कहीं बात करें, अगर आप सात्विक को देखोगे ऊनो कॉइन के जो फाउंडर हैं, इन्होंने तो बहुत अहम भूमिका निभाई थी। जब अगर हम बात करते हैं आरबीआई का बैंकिंग बैन आया था तो this was the main guy जिन्होंने पूरा जोश में यहाँ पर पूरा फाइट किया। ये तो जेल भी गए थे उस बैन को हटाने के लिए, आरबीआई बैन को हटाने के लिए, रोज कोर्ट में जाके एक्चुअली में वहाँ पर प्रेजेंट होके। तो बहुत बड़ा इनका कंट्रीब्यूशन है। ये पहले दिन से पूरी कम्युनिटी का साथ दे रहे हैं, इस बारे में पोस्ट कर रहे हैं। सुमित को अगर आप देखोगे, सुमित के मैंने काफ़ी इंटरव्यूज़ देखे हैं जहाँ पर इन्होंने टेलीविज़न पे जाके भी काफ़ी पार्लियामेंट के फाइनेंस मिनिस्ट्री के भी लोग थे, उनके सामने ये चीज़ बोली कि ये टैक्स जो है सही नहीं है, इसको आप चेंज करो। इसके बारे में ये ट्वीट भी कर रहे हैं। निश्चल को अगर आप देखोगे, निश्चल ने भी रिसेंटली इसके बारे में ट्वीट करना चालू किया है। लेकिन ऐसे ही अगर बाकी फाउंडर्स जो हैं एक्सचेंजेस के, वो भी इसके बारे में अपनी आवाज़ उठाएं तो इंपॉर्टेंट है। स्पेशली कॉइन स्विच भी अगर आप देखोगे काफ़ी यूज़र्स हैं आज के डेट में, वेल नोन एक्सचेंज है, उनको भी आवाज़ उठानी चाहिए, उनको वेलकम नहीं करना चाहिए कि ये जो टैक्स है ना ये अच्छे हैं, क्योंकि इस टैक्स में प्रॉब्लम है, ये हर किसी को दिख रही है। टैक्स को वेलकम करने से कोई नहीं रोक रहा है, टैक्स इज़ फाइन, लेकिन जिस फॉर्मेट में वो आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा अनरीजनेबल है। वो इनडायरेक्टली किसी ना किसी तरह से REGULATION नहीं आए नहीं आए उससे पहले इनडायरेक्टली बैन कर रहे हैं, जो हमने काफ़ी बात किया है। तो ओवरऑल आज के वीडियो में गाइज यही update है। बाकी यहाँ पर अभी जो चीज़ें चल रही हैं crypto टैक्स को लेके फर्स्ट ऑफ अप्रैल से एप्लीकेबल हो गया, उससे पहले update हमको आने वाले हफ्तों में मिलेगी। तो जैसी वो updates आती है क्या चेंजेस होने वाले हैं, क्योंकि अभी फाइनल होने से पहले फोर्टीन ऑफ मार्च और उसका जो ड्यूरेशन रहेगा तब एक बेटर आइडिया मिलेगा। अभी तो ये इंप्लीमेंट होने की बात हो रही है, उसके ऊपर वर्क हो रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं, तो उसके बारे में हम अपडेटेड रखेंगे। बाकी अगर आपको आज का वीडियो जो अच्छा लगा, कुछ नया सीखने को मिला, वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और crypto टैक्स को भी लेके आप अगर रेगुलर अपडेटेड रहना चाहते हो रेगुलेशंस को लेके, तो चैनल पे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही, आ, बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care. And what are your thoughts, do let us know. क्या लगता है आपको इस सारी चीज़ों के बारे में? मैंने कोई चीज़ गलत बोली क्या आपको लगता है क्या? क्या लगता है आपको, आप बताना। Bye bye, see you.